सुप्रभात बच्चों, कक्षा छः में आज अरुणिमा हिंदी पाठ्य पुस्तक के पाठ संख्या दो में प्रायश्चित के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले पढ़ चुके हैं, अब उससे आगे रामू को जो बहू है वह चौदह पंद्रह वर्ष की है, जो अभी अल्हड़ सी है। कभी वह कई करी धरी नहीं थी, जहाँ जो कुछ पाती थी वहीं रह जाती थी, बैठते उसे नींद आ जाती थी। कबरी नाम की एक बिल्ली थी जो बड़ा ही शातिर और चालाक था। वह मौका दे करके वह चट हाथ साफ कर जाती थी। उसके वह तंग आ चुकी थी। एक दिन की बात है कि रामू की बहू ने रामू के लिए खीर बनाई, यानी अपने पति के लिए, सॉरी रामू के लिए, पिता के लिए, अपने उस रामू के लिए पिस्ता, बादाम, मखाने और तरह तरह के मेवे दूध में औटाए गए। सोने की बर्फ चिपका चिपकाई। खीर से भरकर कटोरा कमरे के एक ऐसे ऊँचे ताखा पर रखा गया जहाँ बिल्ली न पहुँच सके। ये बिल्ली तो बिल्ली होती है। रामू की बहू इसके बाद अपने सास के लिए पान लगाने के लिए चली गई। इधर बिल्ली बैठे दूर से सब कुछ देख रही थी। ताक के नीचे खड़े होकर उसने कटोरे की ओर देखा, सूंघा, सूंघ कर कहा कि माल अच्छा है, लगता है खाने बहुत अच्छा लगेगा। वह ताक की ऊंचाई अपने आप में अंदाजी देखा कि रामू की बहू पान लगा रही है। बस क्या था, पान लगाकर रामू की बहू सास जी को पान देने चली गई। इधर कबरी बिल्ली ने आओ न देखा ताव देखा, छलांग मारी, पंजा कटोरे में जा लगा और कटोरा झनझनाहट के साथ आ फर्श पर आ पड़ा। इधर रामू की बहू की जब कानों में आवाज़ पहुँची तो सास के सामने पान फेंक कर वो ऐसे दौड़ी जैसे मानो कोई उसका बच्चा गिर पड़ी हो। देखती क्या है कि फूल का कटोरा टुकड़े टुकड़े खीर फर्श पर अस्त व्यस्त हो गया और बिल्ली जो है आह बिना डर और भय के डट कर खीर खा रही है। रामू की बहू को देखते ही फिर कबरी नौ दो ग्यारह हो गई। रामू की बहू पर खून सवार हो गया।
सोच ली कि न रहे बाँस न बजे बांसुरी। रामू की बहू ने कबरी की हत्या पर कमर कस ली, मन बना ली कि किसी तरह इसको काम तमाम कर देना है। वह रात भर से नींद न आई, किस दाव से इसको कैसे मारा जाए, यह सोचते सोचते बहुत रात हो गई। क्या किया जाए कि न ज़िंदा बचे, यही पड़े पड़े सोचती रही। तब रामू की बहू ने कुछ ऐसा सोचा। इसके बाद मुस्काती हुआ उठी। कबरी रामू की बहू के उठते ही खिसक गई। रामू की बहू एक कटोरा दूध कमरे के दरवाजे के देहरी पर रखकर चली गई। वो जानती थी कि दूध पीने के लिए वो ज़रूर आएगा। और इधर हाथ में पाटा लेकर, यानी बाँस का एक लंबा चौड़ा फट्ठा, वह लेकर लौटी तो देखती क्या है कि कबरी बिल्ली मज़े से दूध पीने में जुटी हुई है। मौका हाथ में आया, वह न आओ देखी न ताव देखी, सारा बल लगाकर पाटा उस बिल्ली पर पटक दिया। कबरी बिल्ली बेचारी न तो हिली न तो डुली, न तो चीखी न तो चिल्लाई, बस एकदम वहीं ज्यों ही का त्यों ही उलट गई, यानी दुनिया से विदा हो गई। अब जो जो सुना सो सब झाड़ू छो छोड़कर महरी पहले आई, फिर मिसरानी रसोई घर छोड़कर आई, सास माँ जो पूजा कर रही थी वह वहाँ से छोड़कर पहुँच गई कि हुआ तो क्या हुआ। राम की बहू सर झुकाए एक अपराधीन की तरह बातें सबकी सुन रही थी। महरी बोलती है, अरे राम रे राम, बिल्ली तो मर गई। माँ जी, बिल्ली की हत्या बहू से हुई है ना, यह तो बहुत बुरा हुआ। मिश्रानी बोलती है, माँ जी, बिल्ली की हत्या आदमी की हत्या के बराबर है, हम तो रसोई न बनाएँगे। जब तक बहू की सर पर हत्या रही तब तक तो मैं भोजन को मैं छूऊँगी नहीं बनाने के लिए। सास जी बोली, हाँ ठीक ही कहती हो, जब तक बहू के सर पर हत्या न उतर जाए तब तक तो कोई न कोई पानी भी नहीं पी सकता, ना कोई खा सकता है। बहू क्या कर डाला तुमने। महरी कहती है, फिर क्या हो, कहो तो पंडित को बुलाई जाए, जो पंडित जी कहेंगे सो होगा। सास जी की जान में जान आई, अरे हाँ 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 जल्दी दौड़ो, जाओ पंडित जी जल्दी बुला ला।
बिल्ली की खबर की हत्या सारे गाँव में बिजली की तरफ़ फैल गई। अड़ोस पड़ोस की औरतें सब जमा हो गई। जितनी मुँह उतनी बातें होने लगी। पंडित परम सुख जो यह जब खबर मिली तो उस समय वो पूजा कर रहे थे। खबर पाते हैं वे उठ पड़े। पंडिताइन से मुस्काते हुए बोले, भोजन मत बनाना। लाला घासी राम की पतोहू ने बिल्ली मार डाली है। Prayshchit होगा, पकवानों पर आज हाथ लगेगा, इसलिए मेरा भोजन आज मत बनाना। पंडित परम सुख छोटे से मोटे से आदमी थे, निकला हुआ पेट था, एक तरह से तोंदू राम कही जाए, लंबा चौड़ा मोटा ताजा, बड़ी बड़ी मूछें, बड़ी बड़ी आँखें, लंबाई चार फीट दस फीट दस इंच, तून से घेरा अट्ठावन इंच, चेहरा गोल मटोल, मूछी बड़ी बड़ी, रंग गोरा, चोटी कमर तक पहुँचाने वाली। कहा जाता है कि मथुरा में जब पंसेरी खुराक वाले पंडितों को ढूंढा जा रहा था तो पंडित परम सुख जी को ही लिस्ट में प्रथम स्थान दिया गया था। पंडित परम सुख पहुँचे और कोरम पूरा हुआ, मैंने खाना पूर्ति हुआ, कहा सुनी हुआ। पंचायत बैठी, शाह जी, मिश्रानी जी, किशन की माँ, छन्नू की दादी, पंडित परम सुख, बाकी स्त्रियाँ बहुत से सहानुभूति प्रकट कर रही थीं। किशनु की माँ ने कहा, पंडित जी, बिल्ली की हत्या करने में कौन सा नरक मिलता है? पंडित परम सुख ने पत्रा देखते हुए कहा, बिल्ली की हत्या अकेले से तो नरक का नाम नहीं बतलाया जा सकता, पर मुहूर्त भी जब मालूम हो, जब बिल्ली की हत्या हुई है तब नरक का पता लगाया जा सकता है। यही कोई सात बजे सुबह हुई होगी, मिश्रानी जी ने कही। पंडित परमसुख ने पत्रे के पन्ने इधर से उधर उलटते पुलटते, अक्षरों पर अंगुलियाँ चलाते घुमाते फिराते, माथा पर हाथ रखते हुए कुछ सोच कर बोले। चेहरे पर धुंधलापन आया है, माथे पर बल पड़े, नाक कुछ सिकुड़ी, स्वर गंभीर हो गया। बोले, हरे कृष्ण हरे कृष्ण, बड़ा बुरा हुआ। प्रातः काल ब्रह्म मुहूर्त में बिल्ली की हत्या, घोर कुंभी पाक, नरक का विधान है। राम की माँ, यह तो बहुत ही बुरा हुआ। राम की माँ तो सुनते ही मानो आँखों में आँसू भर गए हों। तो फिर पंडित जी, अब क्या होगा, आप ही तो बतलाइए।
पंडित परम सुख मुस्कुराए, बोले हाँ रामू की माँ, चिंता की कोनो बात नहीं है। हम पुरोहित फिर कौन दिन के लिए हैं? अरे शास्त्रों में प्रायश्चित का विधान है, सो प्रायश्चित से सब कुछ ठीक हो जाता है, इसलिए आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। रामू की माँ ने कहा, पंडित जी इसीलिए तो मैं आपको बुलवाया है। अब आगे बताओ कि क्या किया जाए। कल पूछे गए प्रश्न का उत्तर। प्रश्न संख्या एक, Prayshchit पाठ का लेखक भगवती चरण वर्मा हैं। प्रश्न संख्या दो का उत्तर कबरी बिल्ली। प्रश्न संख्या तीन का उत्तर रामू की बहू। प्रश्न संख्या चार का उत्तर कभी दूध पी जाता, कभी रबड़ी से भरी कटोरी चट कर जाती, कभी मलाई खीर चट कर जाती। प्रश्न संख्या पाँच, रामू की बहू खीर बनाने में बादाम, पिस्ता और मखाने और तरह तरह की मेवे मिलाने मिला मिलाकर बनाती थी। प्रश्न संख्या छः, रामू की बहू खीर खाने में तरह तरह की मसाले मिलाया करती थी। प्रश्न संख्या छः, रामू की बहू कितनी वर्ष की थी? रामू की बहू यही लगभग चौदह वर्ष की ठहरी। बहू किस कारण बैठे बैठे सो गई? बहू अल्हड़, अलागम और छोटी उम्र होने के कारण सो गई। प्रश्न संख्या, आज का प्रश्न संख्या एक, रामू की बहू क्या लगा रही थी? प्रश्न संख्या दो, रामू की बहू पड़े पड़े क्या सोचती रही? प्रश्न संख्या तीन, न रहे बांस न बजे बांसुरी का अर्थ लिखकर वाक्य बनावें। प्रश्न संख्या चार, एकदम उलट जाना का अर्थ क्या हो, होता है? प्रश्न संख्या पाँच, कौन झाड़ू छोड़कर घटना स्थल पर उपस्थित हुई? प्रश्न संख्या छः, कौन सर झुकाए हुए अपराधिनी की भांति बातें सुन रही थी? प्रश्न संख्या सात, अरे राम, बिल्ली तो मर गई, यह बात किसने कही? प्रश्न संख्या आठ, मिश्रानी क्या बोली? प्रश्न संख्या नौ, पंडित जी का नाम क्या था? वह देखने में कैसे लगते थे? प्रश्न संख्या दस, घटनास्थल पर कौन उपस्थित हुई? धन्यवाद।